हींग जिसे औश्रदिय गुणों से भरपूर माना जाता है आपको ये जानकर हैरानी होगी कि सेहत के लिए फायदे मंद हींग हमें और भी कई फायदे दिला सकती है इसके चमत कारिक टोटके धन लाब के साथ साथ और भी फायदे दिलाते हैं इसका इस्तमाल जोतिश के उपायों के तोर पर भी किया जाता है इसके अलावा घर के बड़े बुजर्ग छोटे बच्चों को बुरी नज़र से बचाने के लिए भी हींग की पोटली पहनाते हैं तो दोस्तों आज हम इस वीडियो में आपको बताएंगे की हींग कैसे हमारे बिगड़े काम बना सकती है और इससे होने वाले चमत कारिक लाब तो सारे लाब जानने के लिए वीडियो को अंतक जरूर देखें तो आईए जानते हैं जोते शास्तर के मुताबिक अगर आपका कारिय बनते बनते बिगड़ जाता हो या फिर कोई महत्पपून कारिय बन ही नहीं रहा हो तो घर से निकलते ही चुटकी भर हींग ले ले इसके बाद मुख्य दर्वाजे पर पहुंच कर उसे अपने सिर से तीन बार वार कर उत्तर दिशा में फेक दे इसके बाद बिना पीछे देखे घर से निकल जाएं मन में अपने आराध्धिका चिंतन करें मानिता है कि ऐसा करने से कारियों में सफलता मिलती है जोतिश शास्तर के अनुसार अगर आप नौकरी की तलाश में हैं या फिर इंटुव्यू के लिए जा रहे हों तो हींग आपकी मदद कर सकती है इसके लिए आप बाहर जाने से पहले एक ग्राम हींग दाएं हाथ में रखें और श्री श्री का उचारण करके निगल ले इसके बाद बिना पीछे देखे हुए घड से बाहर निकले मानिता है कि ऐसा करने से इंटुव्यू में सफलता मिल जाती है जोतिश शास्तर के अनुसार अगर आपको डर या शंका हो कि आपके उपर तांत्रिक प्रयोग किया गया है तो ऐसे में हींग घुले हुए पानी से कुल्ला करे मानिता है कि ऐसा करने से तांत्रिक प्रयोग का प्रभाव खत्म हो जाता है यही वज़ा है कि जोतिशी और तंत्र विद्या को जानने बाले लोग जातकों को परिशानी से राहत दिलाने के लिए हींग का प्रयोग करते हैं कर्ज लेना तो आसान होता है लेकिन जब उसे चुकाने की बारी आती है तो कई बार तमाम मुश्किले आ जाती है जोतिश शास्त्र के मुताबिक इसके लिए अगर हींग का प्रयोग किया जाए तो यह कड़ से मुक्ती दिलाती है इसके लिए नियमित रूप से नहाने के पानी में चुटकी भर हींग डालते हींग जब पूरी तरह से पानी में घुल जाए तो उसी पानी से सनान करें ध्यान रखें कि यह प्रयोग आपको 21 से 41 दिनों तक नियमित रूप से करना है जोतिश शास्त्र के मुताबिक हींग ना केवल धन और तंत्र संबंधी समस्याओं से राहत दिलाती है बलकि नेगिटिव वाइब्स भी दूर करती है अगर कभी भी जातक को घर परिवार या स्वेम पर नेगिटिव उज़ा का आभास हो तो उसे हींग का प्रयोग करना चाहिए इसके लिए 5 ग्राम हींग, 5 ग्राम कपूर और 5 ग्राम काली मिर्च का चून बना कर इसकी गोलियां बना ले इन गोलियों को दो पराबर हिस्सों में बांटते हैं इसमें से एक एक गोली लेकर नियमेत रूप से सुभा और शाम घर में जलाएं ऐसा करने से नेगिटिव उज़ा से मुक्ती मिल जाती है कुनली टीवी डेस्क से प्रिया शर्मा की रिपोर्ट बताएं धन्यवाद